हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने चैनल GK BY MALARAM SIR। देखो, हमने मैथ में एवरेज चैप्टर यानी औसत चैप्टर शुरू कर रखा था और औसत चैप्टर की भी हमने दो क्लास पढ़ी थी। आज हमारी औसत में ये तीसरी क्लास होगी और आज हम इसमें किस क्वेश्चनों का अभ्यास करेंगे। अब देखो, हमारी क्लास है औसत की और हमारे लिए देखो एक खुशखबरी की बात और है कि जो हमारी एसएससी ने 21 और 22 तारीख को हमारा जो डी ग्रुप का एग्ज़ाम है उसको लेगी। 21 और 22 अक्टूबर को जो हमारे डी ग्रुप का एग्ज़ाम है उसको लेगी। उसके साथ साथ हमारा दिल्ली, DELHI POLICE का एग्ज़ाम भी आ रहा है, तो इसलिए यह क्लास हरियाणा डी ग्रुप और DELHI POLICE दोनों के लिए उपयोगी है। और आज क्लास में एक क्वेश्चन ज़रूर फंसेगा, इसलिए क्लास आज ज़रूरी होने वाली है। तो हम आज क्लास की शुरुआत करते हैं। हमारी क्लास होगी आज औसत के बारे में और औसत के बारे में भी आज हम प्रैक्टिस करेंगे। प्रैक्टिस किस पर करेंगे? आज हम क्वेश्चंस पर प्रैक्टिस करेंगे। यानी दो क्लास में हमने जो कॉन्सेप्ट पढ़ा है, पिछली दो क्लास में हमने जो कॉन्सेप्ट पढ़ा है हम उसकी आज प्रैक्टिस करेंगे, उसकी अभ्यास करेंगे। तो देखो, हम क्लास की शुरुआत करें तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि प्रथम उनचास प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या है। प्रथम उनचास प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या है। हमारे पास है प्राकृतिक संख्या और वो कहाँ से है? प्रथम यानी शुरू से। प्रथम उनचास संख्याओं का औसत क्या होगा? संख्या हमारे पास प्राकृतिक है, तो जब भी हमारे पास प्रथम प्राकृतिक संख्याओं के औसत की बात करता है तो हमारे पास औसत बनता है एन प्लस वन बटे दो, एन प्लस वन बटे दो। जब भी हमारे पास प्रथम एन प्राकृतिक संख्या की बात करता है, एन का मतलब है जितनी संख्या दे रखी है, जैसे हमारे पास एन का मान यहाँ कितना उनचास, तो जब भी औसत पूछेगा तो फॉर्मूला बनेगा एन प्लस वन बटे दो। अब एन का मतलब हमारे पास संख्या कितनी उनचास, तो उनचास प्लस एक बटे दो, तो ये हमारा बनेगा पचास बटे दो, और पचास को दो से काटेंगे तो पच्चीस बार में, यानी जो हमारा औसत बनेगा, औसत कितना बनेगा पच्चीस बनेगा। जो हमारे पास प्रथम उनचास प्राकृतिक संख्या है उनका औसत कितना बनेगा पच्चीस। तो औसत का कैसा भी क्वेश्चन आए, जब प्राकृतिक संख्या की बात करेगा तो फॉर्मूला बनेगा एन प्लस वन बटे दो। इससे अगला हमारे पास क्वेश्चन है कि प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत, यानी वही हमारे पास प्रथम दस प्राकृतिक संख्या है, लेकिन इस बार हमें औसत पूछ रहा है किसका, वर्गों का औसत। हमारे पास प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा? तो जब भी हमारे पास वर्गों के औसत की बात करें प्राकृतिक संख्या में, तो हमारे पास फॉर्मूला होता है N plus one into two N plus one और अपॉन सिक्स। जब भी हमारे पास प्रथम एन प्राकृत संख्या हो, संख्याओं को भी क्या हो, वर्ग हो, और वर्गों के औसत की बात करें तो हमारे पास बनता है एन प्लस एक गुणा दो एन प्लस एक बटे छः। अब एन का मतलब हमारे पास संख्या कितनी है, दस, तो एन का मान हमारे पास कितना है, दस है। तो इसमें हम वैल्यू पुट करेंगे तो हमारा बनेगा दस प्लस एक इंटू दो और एन का मान हमारे पास दस प्लस एक और अपॉन हमारे पास छः। अब देखो दस में एक ऐड करेंगे ग्यारह, इसी तरह बीस को सॉरी दस को दो से करेंगे बीस और बीस और एक इक्कीस हमारे पास बनेगा ग्यारह गुणा इक्कीस बटे छः। अब इक्कीस को किससे गुणा करना है, ग्यारह से। तो जब भी किसी संख्या को ग्यारह से गुणा करें तो देखो एक हमारे पास ट्रिक होती है, इक्कीस को हमें ग्यारह से गुणा करना है ना इक्कीस से, तो हमारे पास इक्कीस में पहला अंक कितना एक, तो एक को हमें सेम लिखना है, उसके बाद एक और दो को जोड़ना है, कितना बनेगा तीन, उसके बाद दो को सेम लिखना है तो हमारी गुणा कितना बनेगी दो सौ इकतीस। ये हम सूधा भी कर सकते हैं, जैसे इक्कीस एकम इक्कीस कैरी दो, इक्कीस एकम इक्कीस और दो तेईस, और छः से भाग करेंगे अगर इसको तो कटेगा छः तिया अठारह पाँच, छः इंटू अड़तालीस और छः छः पंजू छः इंटू अड़तालीस, छः इंटू अड़तालीस और पाँच संगा तीस। हमारे पास औसत कितना बनेगा, देखो दोबारा से अगर देखें कि हमारे पास है ये गुणा दो सौ इकतीस बटे छः, छः से अगर भाग करेंगे तो छः एकम छः, छः तिया अठारह, छः इंटू अड़तालीस और छः पंच तीस, यानी औसत कितना बनेगा अड़तीस पॉइंट पाँच। तो जब भी हमारे पास प्रथम दस पराकृत संख्या हो, संख्याओं का वर्ग हो, स्क्वायर हो और उसके औसत की बात करें तो हमारा बनेगा अड़तीस पॉइंट पाँच। देखो जब भी दस संख्या की बात करें तो हम इसको याद भी कर सकते हो कितना हमारे पास अड़तीस पॉइंट पाँच। अगला हमारे पास क्वेश्चन है कि प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं के घनों का औसत। इस इस बार हमारे पास क्या है, क्यूब है और क्यूब का हमें क्या निकालना है, औसत निकालना है। हमारे पास है प्रथम पांच प्राकृत संख्या, प्रथम पांच प्राकृत संख्या यानी फर्स्ट फाइव नेचुरल नंबर, और उसका भी हमारे पास क्या है, घन है, क्यूब है, और उसका हमें निकालना औसत एवरेज। तो जब भी हमारे पास प्रथम प्राकृत संख्याओं की बात करें और संख्याओं का भी हमारे पास घन हो और घनों का हमें क्या निकालना हो, औसत निकालना हो, तो हमारे पास इसका एक सूत्र होता है कि n into n plus one और एन प्लस वन का स्क्वेयर अपॉन फोर। जब भी हमारे पास संख्या प्रथम प्राकृत संख्या हो, संख्याओं का हमारे पास क्या हो, घन, और घन में भी हमारे पास जब औसत की बात करें तो हमारे पास सूत्र होता है एन गुणा एन प्लस वन का वर्ग बटे फोर। तो देखो एन का मान हमारे पास कितना है, पाँच, तो एन का पाँच इंटू पाँच प्लस वन इसका स्क्वेयर और बटे फोर। तो हमारे पास बनेगा पाँच, पाँच और एक हमारा कितना होगा छः, और छः का स्क्वायर हमारा कितना होता है छत्तीस, यानी पाँच को छत्तीस से गुणा करेंगे और बटे चार, चार एक कम चार और चार नाम छत्तीस और नौ को पाँच से करेंगे कितना बनेगा पैंतालीस, कितना बनेगा पैंतालीस। तो जब भी हमारे पास प्रथम पांच प्राकृत संख्याओं, संख्याओं में किसकी बात करें, घन की बात करें, और घनों का औसत हमारे पास कितना बनेगा पैंतालीस। फॉर्मूला मैंने बता दिया कि n into n plus one और एन प्लस वन का स्क्वायर बाई फोर। आगे हम बात करें तो आगे हमारे पास है कि प्रथम सतहत्तर सम संख्याओं का औसत क्या है। अब की बार हमारे पास पूछ रहा है सम संख्याओं का औसत, किसका औसत, सम संख्याओं का औसत। जब भी हमारे पास प्रथम सम संख्या हो, क्या हो, सम संख्या, उनके औसत की बात करें तो हमारे पास औसत बनता है एन प्लस वन। क्या बनता है, n plus one. N plus one का मतलब है कि जितनी हमारे पास संख्या है हमें संख्या में एक ऐड करना है। जैसे ही हम ऐड करेंगे हमें क्या प्राप्त होगा, औसत प्राप्त होगा। जैसे हमारे पास संख्या कितनी है सतहत्तर, सतहत्तर में जब हम एक प्लस करेंगे तो हमारे पास कितना होगा अठहत्तर। यही हमारा क्या होगा, औसत होगा। कितनी संख्याओं का, सतहत्तर संख्याओं का। यानी जब भी प्रथम सम संख्याओं की बात करेगा और उसका जब हमें औसत निकालना तो हमें कुछ नहीं करना, हमारे पास जो संख्या है संख्या में हमें एक ऐड करना है। जैसे हम एक ऐड करेंगे वही हमारा क्या होगा, औसत। यानी प्रथम सतहत्तर सम संख्याओं का औसत हमारे पास अठहत्तर होगा। जैसे क्वेश्चन में हमारे पास पूछता कि प्रथम 108 संख्याओं का औसत क्या होगा, तो हम करते 108 प्लस एक यानी 109। तो कुछ नहीं करना, जितनी हमारे पास संख्या हो संख्या में हमें एक ऐड करना है। अगले हमारे पास क्वेश्चन है कि प्रथम 12 सम संख्याओं के वर्गों का औसत ज्ञात कीजिए। प्रथम 12 सम संख्याओं के वर्गों का औसत ज्ञात कीजिए। यानी हमारे पास प्रथम 12 सम संख्या है, संख्याओं का हमारे पास क्या है, वर्ग है, और वर्ग के बाद उसका हमें क्या निकालना है, औसत निकालना है। तो जब भी हमारे पास प्रथम एन सम संख्या हो, संख्याओं का हमें वर्ग करना हो और वर्ग के बाद जब औसत की बात करें तो हमारे पास इसका एक सूत्र होता है कि दो गुणा एन प्लस वन गुणा दो एन प्लस वन बटे तीन बटे तीन, यानी two into n plus one into two n plus one by three. तो देखो एन का मान हमारे पास कितना है, एन का मान हमारे पास बारह, यानी बारह संख्याओं की बात कर रहा है, तो टू इंटू एन का मान बारह है तो बारह प्लस एक, उसके बाद दो गुणा एन का मान हमारे पास बारह है प्लस एक, और बटे हमारे पास तीन। तो देखो ये हमारे पास बनेगा बारह में एक को ऐड करेंगे तेरह, तेरह को दो से गुणा करेंगे कितना बनेगा छब्बीस। इसी तरह बारह को दो से गुणा करेंगे चौबीस, चौबीस में एक को ऐड करेंगे पच्चीस और छब्बीस को किससे गुणा करेंगे पच्चीस से और बटे तीन। अब देखो छब्बीस को अगर पच्चीस से करेंगे, पच्चीस को छः से करेंगे डेढ़ सौ, कैरी पंद्रह, पच्चीस को दो से करेंगे पचास और ये पैंसठ, हमारे पास बनेगा छः सौ पचास बटे तीन। तीन से अगर काटेंगे तो ये कटेगा तीन दूनी छः, उसके बाद तीन एकम तीन, तीन से गया अठारह और तीन से गया अठारह, हमारे पास औसत कितना बनेगा, हमारे पास औसत बनेगा दो सौ सोलह पॉइंट छः, दो सौ सोलह पॉइंट छः। एंड जब भी प्रथम बारह सम संख्याओं के वर्गों के औसत की बात करें तो हमारे पास बनेगा दो सौ सोलह पॉइंट छः। फॉर्मूला मैंने बता दिया कि दो गुणा एन प्लस एक गुणा दो एन प्लस एक बटे तीन। आगे हम बात करें तो आगे हमारे पास है कि प्रथम छह सम संख्याओं के घनों का औसत, वही हमारे पास संख्या सम है और संख्याओं का हमारे पास क्या है घन, और घनों का हमें औसत निकालना है। तो जब भी हमारे पास प्रथम एन सम संख्याओं का घन हो और घनों का जब हमारे पास औसत की बात करें, किसकी बात करें औसत की, तो हमारे पास सूत्र होता है दो एन गुणा एन प्लस वन और इसका वर्ग। यानी जब भी हमारे पास प्रथम एन सम संख्या हो, संख्याओं का हमारे पास घन हो और घन का जब हमें औसत निकालना हो तो हमारे पास बनता है two one into N plus one का स्क्वायर। अब देखो हमारे पास एन का मान कितना है, एन का मान हमारे पास छः है, तो दो गुणा छः गुणा छः प्लस एक और इसका हमारे पास वर्ग है। छः को अगर दो से करेंगे बारह, छः और एक कितना होगा सात, सात का वर्ग कितना उनचास, और बारह को जब उनचास से गुणा करेंगे तो बारह को नौ से करते हैं, बारह को नौ से करते हैं एक सौ आठ आता है, तो आठ लिखेंगे दस कैरी, बारह को चार से करेंगे अड़तालीस, अड़तालीस और दस कितना होगा अट्ठावन, कितना होगा पाँच सौ अट्ठासी, कितना होगा पाँच सौ अट्ठासी। जब भी हमारे पास प्रथम छह सम संख्या हो, संख्याओं का हमारे पास क्यूब हो और उसके बाद हमें औसत निकालना हमारे पास कितना बनेगा पाँच सौ अट्ठासी। आगे हम बात करें तो आगे हमारे पास है कि प्रथम बयासी, प्रथम बयासी विषम संख्याओं का औसत क्या है। अब हमारे पास प्रथम जब भी विषम संख्याओं की बात करें, जब भी हमारे पास प्रथम एन विषम संख्याओं की बात करें और संख्याओं का हमें निकालना हो औसत, तो हमारा औसत क्या होता है, हमारा औसत होता है एन। एन का मतलब है हमारे पास संख्या, एन का मतलब हमारे पास संख्या, यानी जितनी संख्या है वही हमारा क्या होगा औसत। तो जब भी विषम संख्याओं की बात करेगा तो जो हमारी संख्या होगी वो उसका क्या होगा औसत। अब जैसे हमारे पास संख्या बयासी है तो एन का मान हमारे पास कितना है, एन बराबर बयासी, यानी प्रथम बयासी संख्याओं का औसत भी कितना होगा बयासी। जैसे क्वेश्चन में पूछा कि प्रथम 105 विषम संख्याओं का औसत, तो एन का मान क्या है 105, और प्रथम विषम संख्याओं का औसत क्या होता है एन, यानी 105।
पाँच हमारा क्या होगा, औसत होगा। तो जब भी विषम संख्या की बात करें, प्रथम विषम संख्याओं की बात करें, तो जो हमारे पास संख्या वही खुद का क्या होगा, औसत, कोई भी संख्या हो। आगे हमारे पास है कि प्रथम पंद्रह विषम संख्याओं के वर्गों का औसत। हमारे पास है प्रथम पंद्रह विषम संख्याओं के वर्गों का औसत। हमारे पास प्रथम पंद्रह विषम संख्या है, संख्याओं का हमारे पास क्या है, स्केयर है, वर्ग है, और वर्गों का हमें निकालना है एवरेज औसत। तो जब भी हमारे पास प्रथम एन विषम संख्या हो, संख्याओं का हमारे पास क्या हो, स्केयर हो, और उसके बाद हमें औसत निकालना हो, तो हमें इसका एक सूत्र याद रखना है, two n plus one into two n minus one upon three. Two n plus one into two n minus one upon three, यानी दो एन प्लस एक गुणा दो एन माइनस एक बटे थ्री। अब एन का मतलब हमारे पास संख्या कितनी है, पंद्रह, तो एन का मान हमारे पास पंद्रह है, तो पंद्रह रखेंगे तो दो गुणा पंद्रह प्लस एक इंटू दो गुणा पंद्रह माइनस एक और बटे तीन। अब देखो दो को पंद्रह से गुणा करेंगे तीस, तीस में एक ऐड करेंगे कितना बनेगा इकतीस। इसी तरह दो को पंद्रह से करेंगे तीस और तीस में से एक कम करेंगे कितना उनतीस, और इकतीस को उनतीस से गुणा करेंगे और बटे हमारे पास है तीन। अब देखो हम गुणा करेंगे तो उनतीस को अगर एक से करेंगे तो उनतीस से कम उनतीस, कैरी दो, उसके बाद उनतीस को तीन से करते हैं सत्ताईस, सत्तासी, और सत्तासी और दो हमारा कितना बना नवासी, तो हमारे पास कितना बना आठ सौ निन्यानवे, आठ सौ निन्यानवे, आठ सौ निन्यानवे को हम तीन से करेंगे तो तीन एक कम तीन, एक कटेगा तीन दूनी छः, दो बचेगा उनतीस, तीन नाम सत्ताईस, फिर उनतीस बचेगा तो तीन नाम सत्ताईस, दो बचेगा तीन से क्या अठारह, तीन से क्या अठारह, हमारे पास क्या बनेगा, हमारे पास बनेगा दो सौ निन्यानवे पॉइंट छः छः। तो जब भी हमारे पास प्रथम पंद्रह विषम संख्या हो, संख्याओं का हमारे पास क्या हो, स्केयर हो, वर्ग हो, और वर्गों का हमारे पास औसत होगा दो सौ निन्यानवे पॉइंट छः। फॉर्मूला हमारे पास होता है two n plus one into two n minus one upon three. अगला हमारे पास क्वेश्चन है कि प्रथम बीस, प्रथम बीस विषम संख्याओं के घनों का औसत, किसका औसत, घनों का औसत। हमारे पास प्रथम बीस विषम संख्याएं, संख्याओं का हमारे पास क्यूब है, उसका हमें क्या निकालना है, औसत निकालना, एवरेज। तो देखो इसका हमारे पास फॉर्मूला होता है n into two n square minus one, n into two n square minus one, यानी जब भी हमारे पास प्रथम एन विषम संख्या हो, संख्याओं का हमारे पास घन हो, और उसके बाद हमें जब औसत निकालना हो तो हमारे पास सूत्र होता है एन गुणा दो एन स्क्वायर माइनस वन। अब एन का मान हमारे पास बीस है तो बीस इंटू दो गुणा एन का मान बीस तो बीस का स्क्वायर और माइनस एक, तो हमारे पास बनेगा बीस दो गुणा बीस का स्क्वायर हमारे पास होता है चार सौ माइनस एक, तो बीस। अब देखो चार सौ को दो से गुणा करेंगे आठ सौ, और आठ सौ में जब हम एक को कम करेंगे कितना बनेगा सात सौ निन्यानवे। अब हमें बीस से गुणा करना है किसको, सात सौ निन्यानवे।
जीरो हमने लिख लिया एक जीरो, दो को नौ से करेंगे अठारह, दो को नौ से अठारह, एक कैरी उन्नीस, दो को सात चौदह, एक कैरी पंद्रह, तो हमारे पास कितना बनेगा, हमारे पास बनेगा पंद्रह हज़ार नौ सौ अस्सी। पंद्रह हज़ार नौ सौ अस्सी। जब भी हमारे पास प्रथम बीस विषम संख्या हो, संख्याओं का हमारे पास क्यूब हो और उसकी औसत की बात करें, हमारे पास बनेगा पंद्रह हज़ार नौ सौ अस्सी। आगे हम बात करें, अब अगला हमारे पास क्वेश्चन है कि बीस संख्याओं का औसत हमारे पास कितना है, तीस। हमारे पास कोई बीस संख्या है और बीस संख्याओं का हमारे पास औसत कितना है, तीस। यदि हम संख्या पैंतालीस के स्थान पर पंद्रह लेते हैं, यानी आगे हमारे पास है कि जो हमारे पास बीस संख्या है ना, इनका औसत तो तीस है और इनमें से एक संख्या हमारे पास पैंतालीस है। पैंतालीस की जगह हम संख्या कौन सी लेते हैं, हम पंद्रह को लेते हैं, तो हमारा नया औसत क्या होगा। जैसे देखो मैंने कॉन्सेप्ट में बताया, जैसे हमारे पास एन संख्या है, क्या है, एन संख्या है, एन संख्याओं का हमारे पास औसत ए है। उसके बाद जैसे मैंने बात की हमारे पास कोई ए नाम वाली राशि है, उसकी जब जगह हमने बी मान वाली राशि को ले लिया तो नया औसत क्या होगा। तो जब इस तरह से हम नए औसत की बात करेंगे, नया औसत, नया औसत न्यू एवरेज, तो सबसे पहले हमें लिखना है कि हमारे पास औसत क्या है, हमारे पास औसत तीस है, तो हमें लिखना है तीस प्लस, उसके बाद हमें लिखना है कि हमने कौन संख्या को शामिल किया है, तो हमने शामिल किया है पंद्रह को। तो देखो जिस संख्या को शामिल करें उसको क्या करेंगे, प्लस करेंगे। बाहर किसको निकालना है, पैंतालीस को, तो जिसको बाहर निकालेंगे उसको पंद्रह में से क्या करेंगे, माइनस, और इसके बटे में हम करेंगे कुल संख्या, कुल हमारे पास संख्या कितनी है, बीस, तो बटे बीस, तो हमारे बनेगा तीस प्लस, देखो पैंतालीस में से जब हम पंद्रह को माइनस करें तो हमारा बचेगा माइनस का तीस और बटे बीस, जीरो से जीरो कैंसिल, तो ये हमारे पास बनेगा तीस। देखो प्लस माइनस माइनस तीन बटे दो, और जब दो से तीन को काटेंगे हमारा आएगा एक पॉइंट पाँच, यानी तीस माइनस एक पॉइंट पाँच, तो हमारा बचेगा अट्ठाईस पॉइंट पाँच। यानी नया औसत हमारे पास कितना बनेगा, अट्ठाईस पॉइंट पाँच, अट्ठाईस पॉइंट पाँच। देखो दोबारा से अगर देखें तो जब भी नए औसत की बात करें सबसे पहले हमें लिखना है हमारे पास पहले शुरुआत में औसत कितना था, औसत हमारे पास है तीस। उसके बाद हमें प्लस करनी है कौन सी संख्या जिसको हमने शामिल किया है, हमने शामिल किया पंद्रह, तो पंद्रह को हमने प्लस लिख दिया, और पंद्रह में से हम माइनस करेंगे जिस संख्या को बाहर निकाल रहे हैं, बाहर किसको, पैंतालीस को, तो पंद्रह माइनस पैंतालीस, और इसके बाद हमें बटे करना है कि कुल कितनी संख्या है, कुल हमारे पास बीस संख्या है, तो बटे हम करेंगे बीस। अब माइनस के पैंतालीस प्लस के पंद्रह माइनस के तीस बटे बीस, जीरो से जीरो कैंसिल, प्लस माइनस हमारे पास माइनस तीन को दो से भाग देंगे एक पॉइंट पाँच, और तीस में जब एक पॉइंट पाँच को माइनस करेंगे हमारा औसत बनेगा अट्ठाईस पॉइंट पाँच। अगला हमारे पास क्वेश्चन है कि सात से उनासी तक क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का औसत। हमारे पास है सात से उनासी तक संख्या कैसी है? क्रमागत, कॉन्स्केटिव यानी लगातार, और संख्या हमारे पास है प्राकृतिक। तो देखो जब भी हमारे पास लगातार संख्या हो, चाहे वो सम हो, विषम और प्राकृतिक हो, जब भी हमारे पास ये लगातार हो, कंस्केटिव हो, क्रमागत हो, तो इन सभी का एक ही सूत्र होता है। तो देखो जब भी हमारे पास संख्या अगर क्रमागत हो तो हमारे पास सूत्र बनता है पहली संख्या, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या और बटे दो, बटे दो। जब भी हमारे पास संख्या चाहे सम हो, विषम हो या प्राकृत हो, अगर ये हमारे पास लगातार हैं और लगातार हैं, उसके बाद हमें औसत पूछा जाए तो हमारे पास इनका तीनों का एक ही फॉर्मूला होता है, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो। अब हमारे पास देखो संख्या है सात से लेकर उनासी, और संख्या कैसी बात कर रहा है? प्राकृतिक। अब देखो हमारे पास सात भी हमारी प्राकृतिक संख्या और उनासी भी। अगर सात हमारी प्राकृतिक संख्या है तो हमारी पहली संख्या कितनी होगी? सात, और अंतिम कितनी होगी? उनासी। हमें करना है पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या यानी सात प्लस उनासी, और इसको दो से भाग करना है। उनासी में हम सात को ऐड करेंगे बनेगा छियासी बटे दो, और छियासी को दो से काटेंगे कितने में कटेगा? तैंतालीस। तो हमारे पास औसत कितना बनेगा? हमारे पास औसत बनेगा तैंतालीस। औसत कितना बनेगा? तैंतालीस। आगे हम बात करें कि तीन से इक्यानवे तक, तीन से इक्यानवे तक क्रमागत सम संख्याओं का औसत, सम संख्याओं का औसत हमारे पास संख्या है क्रमागत, संख्या है सम। तो देखो क्रमागत जब भी होंगे तो वही हमारे पास फॉर्मूला होगा, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो। अब हमारे पास संख्या है तीन से लेकर इक्यानवे। अब सबसे पहले हमें देखना है संख्या हमारी कैसी है? सम, तो हमें सम ही लेनी है। अब देखो तीन हमारी सम नहीं है, क्यों? दो से भाग नहीं जाती, तो तीन से अगले हमारी कौन सी होती है? चार। चार अब हमारी सम है, क्यों? दो से भाग जाएगी। इक्यानवे भी हमारी क्या नहीं है? सम नहीं है, तो हम इक्यानवे से आगे जा नहीं सकते, इसे पीछे आएंगे तो क्या लिखेंगे? नब्बे। नब्बे भी हमारी सम है, तो हमारी पहली क्या है? चार, अंतिम क्या है? नब्बे। तो हम दोनों को प्लस करेंगे, चार प्लस नब्बे, और दो से भाग करेंगे कितना बनेगा हमारा ये? चौरानवे बटे दो, और दो से करेंगे तो दो चौका आठ, दो सात चौदह, यानी हमारे पास औसत कितना बनेगा? औसत हमारे पास बनेगा सैंतालीस। अगला हमारे पास क्वेश्चन है कि चार से लेकर अस्सी तक, चार से लेकर अस्सी तक लगातार विषम संख्याओं का औसत। तो वही जब भी लगातार की बात करेगा तो पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो। तो देखो हमारे पास संख्या है चार से अस्सी। अब संख्या हमारे पास कैसी है? विषम। अब सबसे पहले हमें देखना है कि चार अस्सी विषम है नहीं है, तो चार विषम नहीं है क्योंकि दो से भाग जाती है, सम है, तो चार से अगली हम क्या लेंगे? पाँच, और पाँच हमारी विषम है। इसी तरह हमारी अस्सी भी विषम नहीं है, तो इसमें एक कम करेंगे उनासी, अब उनासी हमारी विषम है, तो पहली संख्या हमारी क्या है? पाँच, अंतिम हमारी उनासी, दोनों को जोड़ेंगे और दो से क्या करेंगे? भाग। तो उनासी और पाँच हमारा कितना बनेगा? चौरासी, और जब चौरासी को दो से भाग देंगे तो ये चार बार में दो बार में, तो हमारा औसत कितना बनेगा? बयालीस।
औसत हमारा बनेगा बयालीस। तो जब भी हमारे पास क्रमागत यानी लगातार संख्याओं के औसत की बात करें तो हमें एक ही बात याद रखनी है, पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो। अब चाहे क्वेश्चन सम का हो, चाहे विषम का हो, चाहे पराकृत का, हर क्वेश्चन सोल्व होगा। अगला हमारे पास क्वेश्चन है कि प्रथम चार अभाज्य संख्याओं का औसत, प्रथम चार अभाज्य संख्याओं का औसत क्या है? प्रथम चार अभाज्य संख्याओं का औसत। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए प्रथम चार अभाज्य संख्या कौन सी होती है। तो पहले हमारा अभाज्य संख्या कौन सी होती है? दो, उसके बाद तीन, पाँच और सात। मैंने देखो ये क्यों ली, अभाज्य संख्या का मतलब होता है ऐसी संख्या या तो वो खुद से भाग जाए या फिर एक से। अब देखो हमने एक एक को शामिल नहीं किया क्योंकि एक हमारी पराकर संख्या होती है सबसे छोटी। उसके बाद हम दो की बात करते हैं, दो देखो खुद से भाग जाती है या एक से। उसके बाद तीन भी, पाँच भी और सात भी। तो हमारे पास चार लगातार अभाज्य संख्या कौन सी होंगी? तीन, दो, तीन, पाँच और सात। औसत की बात करते हैं तो इन सभी को जोड़ेंगे तो दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात। जोड़ने के बाद संख्या कितनी है? चार, एक, दो, तीन और चार। तो चार से इसको भाग करें, पाँच और तीन आठ, आठ और दस और दस और सात हमारा कितना बनेगा? सत्रह। और सत्रह को हमें चार से भाग देना है तो चार एकम चार, चार चौक सोलह, एक बचेगा। उसके बाद भाग नहीं जाएगा डेसिमल, चार दूनी आठ और चार पंच बीस। सत्रह को जब हम चार से भाग देंगे हमारे पास कितना बनेगा औसत? औसत हमारे पास बनेगा चार पॉइंट दो पाँच। अगले हम क्वेश्चन की बात करें तो हमारे पास है कि तीन कोमा सात कोमा पंद्रह कोमा तेईस कोमा बयालीस का औसत क्या है, यानी हमें एवरेज निकालना है किसका? तीन, सात, पंद्रह, तेईस और बयालीस। तो जब भी हमारे पास औसत की बात करता हमें करना हमारे पास जितनी संख्या है उन सभी को ऊपर योग करना है। तो हमारे पास है तीन प्लस सात प्लस पंद्रह प्लस तेईस और प्लस बयालीस, और नीचे हमें इनकी संख्या एक, दो, तीन, चार और पाँच, नीचे हमें पाँच से भाग देना है। अब सात और तीन दस, दस और पंद्रह हमारे पास होता है पच्चीस, पच्चीस और तेईस हमारे पास अड़तालीस, अड़तालीस और बयालीस हमारे पास होता है नब्बे। तो नब्बे बटे पाँच और पाँच से अगर काटेंगे नब्बे को अठारह बार में कटेगा, तो हमारे पास इनका औसत कितना होगा? अठारह। तो मैं आशा करता हूँ कि आज आपको क्लास अच्छी लगेगी और आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।